आप मैंसे काई लोग मुझे comment section में लिखते हो कि मोहक why you so negative हर वीडियो में तुम BJP को criticize क्रते हो so this video is for you so do watch it अब मैं आप से पूस्या चाहता हूँ कि आपकी हिसाब से पिछले 8 सालों में प्राइमरेस चर्मोदी की सबसे बड़ी achievement कौन सी है इसका जवाब कई लोगों के हिसाब से इन मापस में है इस माप को देखिए ये इंडिया की water availability को दिखा थी है 2019 में और ये माप सेम चीज का है दिसेंबर 2021 में और इस कीम की वरे से हम इधर से इधर कैसे गए जैसे फूल काली जो 50 साल की हैं और हरयाना में बलाही गाउं में रहती है 20 साल से वो हर दिन करीब 800 मीटर चलती थी अपने परिवार के लिए पानी लाने के लिए 2020 में पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट के ओफिशल्स उनके घर आये और उन्होंने एक नलके का कनेक्शन उदर लगाया इस कनेक्शन की वरिसे ना है उनको इतनी तपती दूप में चलना पड़ता है और डेली अब उनको 55 लीटर का पानी असानी से मिल जाता है और हमें से शायद कई प्रिविलिज्ज लोग इस चीज के इंपाक को रेलाइज नहीं करते हैं 2019 में बस 17% रूरल हाउसोल्ड के पास ही एक बॉर्टर कनेक्शन था इंडिया में ये लोग हैंड पंप्स, वेल्स और सर्फिस वाटर रिसोर्से पर निरभर थे पर 2021 के एंड तक ये नमबर 45 पसंट हो गया था और इस चीज के लिए जिम्मिदार कौन है? प्रिधार मंत्री मोधी गा चल जीवन मिशन, हर घर जल चल जीवन मिशन के तहट घर घर पाईप से पानी पहुचाने की विज़े से हमारी माताओ बहनों का जीवन आसान हो रहा है इस योजना का लाब इंसानों के साथ साथ पशुद्धन को भी हो रहा है और New York Times newspaper जिसने काई बाए प्राइम मिनिसर मोधी को क्रिटिसाइज किया है उन्होंने भी स्कीम को प्रेज किया है जैसे यह देखी है मोधी सरकार के आठ साल पूरे हो रहे है अब हम इसे काई लोग यह मानते है कि प्राइमेर से मोधी पॉप्लार है अपने नाशनलरिजम और हिंदरत्वा की वरे से अब यह ज़रूर है कि यह चीज़े एक इंपोर्टन रोल प्ले करती है पर यह बस रिस्पॉंसिबल नहीं प्राइम मिनिस्टर मोधी पॉप्लारिटी के लिए एक पिछले वीडियो में हमने बात करी थी कि इनकी वेलफैर स्कीम एक इंपोर्टन कारण है इस चीज़ के पीछे इन स्कीम ने एक इंपोर्टन रोल प्ले किया है प्राइम मिनिस्टर मोधी और उनके वोटेस के बीच एक डिरेक्ट कनेक्शन इस्टाब्डिश कर निकले पर ऐसी एक स्कीम है जल जीवन मिशन अब जब भी हम ऐसे वीडियो बनाते किसी गवर्मेंट पॉलिसी या स्कीम पर तो कई मैसेज़िस हमें आते हैं अब हमें खुशी मिलती है कि हमारे वीडियो आपको हेल्प करते हैं पर अगर आप अपनी यूपीसी की प्रेपरेशन नेक्स लेवल पर लेकर जाना चाहते हो तो आप कई यूपीसी स्पिसिफिक क्लासे और कोर्से ले सकते हो और इसके लिए आप यूज कर सकते हो आप क्लियर करने के लिए प्रेप लाडर का जो कॉंटेंट है वह भी बहुत स्ट्रक्चेट है जिसका यह मतलब है कि आपको उन चीजों पर टाइम स्पेंदे नहीं करना जिनकी आपको जरुवत नहीं होगी जिसका मतलब है कि पढ़ो उतना चाहिए जितना 2022 के के क्यूप सकते हो और फिर खुट डिसाइड कर सकते हो कि आपको प्रेप लाडर यूज करना है या नहीं और 24 घंटे के बाद भी आपके लिए काई रिसोर्स अवेलेबल होंगी जैसी NCRT Summaries, Current Fair Magazines और Infographic Explainers प्रेप लाडर की जो प्राइसिंग वो भी बहुत अट्राक्टिव है उनका General Studies का कोर्स आपको बस 7200 रुपे में मिल सकता है डिस्क्रिप्शन में उनकी आपका लिंक है तो उसको जरूर चेक आउट कीजिए ताकि आपको High Quality और Affordable UPSC PrEP के Materials मिल सके और ऐसा भी नहीं कि ऐसी स्कीम पहले इंप्लिमेंट नहीं हुए कभी 2009 में UPA Government ने एक ऐसी ही स्कीम लाँच करी थी और BGP सरकार ने क्या डिफरेंट चीज़ करी उन्होंने एक Demand Driven Model अड़ाप्ट किया Supply Driven Model की बज़ा है अब Demand Driven Model और Supply Driven Model के बीच डिफरेंज क्या होता है Imagine करिए कि एक birthday party है पर आपकी जिम्मेदार ही है सभी guests के लिए chocolates लाने की Organizers ने आपको कहा है कि इस party में 10 लोग चामिल होंगे इसमें से 4 को sugar free chocolate चाहिए और 2 को ऐसी chocolates चाहिए इसमें कोई बदाम या फिर काजू ना जब आपको यह जानकारी मिल जाती है आप exactly वही chocolates खरीदे हो जिनकी जरुवत होती है यह है Demand Driven Model दूसरी side अगर Organizers को कोई idea नहीं है कि party में कितने guests आने वाले हैं और उमको कौनसी chocolate पसंद है और नहीं पसंद तो आपको अन्धा दून guess मारना होगा कि आपको कौनसी chocolates खरीदनी है इसकी वरे से या तो आप पम chocolates लेकर आ सकते हो या फिर ऐसी chocolates लेकर आ सकते हो जो कोई खाएगा नहीं या फिर बजट से जादा आप चॉकलिट्स खरीच सकते हो इस model को बुला जाता है Supply Driven Model जहां आप decide कर रहे हो कि आप कितनी चॉकलिट्स लाओगे और जैसे आप देख सकते हो इस Supply Driven Model की वरे से कई मुश्किल आ सकती है डीजेपी सरकार के जल जीवन मिशिन ने Supply Driven Model नहीं बलकि Demand Driven Model अडॉप किया था इस Demand Driven Model में Fund Allocation इंडिया के Different Regions की जरूरुत्तों के हिसाब से होती है और स्कीम की खास बात ये थी कि ज्यादा तर Planning Center ने नहीं करी थी बलकि Villages ने खुद करी थी हर गाउ में एक Water Supply Committee बनाई गई थी जिनका नाम था पानी समिती जिनकी जिम्मेदारी थी एक Village Action Plan बनाना जिससे गाउ में Water Supply Infrastructure बनेगी इन कमिटीज में कई गाउवाले थे और इन कमिटीज को लीड कर रहे थे गाउ के सरपंच एक Village Action Plan के साब से Public Health Engineers हर गाउ के Water Supply System के लिए तीन ओप्शन्स देते और पानी समिती डिसाइड करती कि इन तीन ओप्शन्स में से वो कौन से सेलेक करते हैं और ये समिती ये भी डिसाइड करती कि गाउवाले कि इतना पैसा देंगे इस पानी को यूज करने के लिए और जब एक बार Water Supply Infrastructure बन जाता तो Public Health Department इस Infrastructure की Operation और Maintenance की जिमिदारी इन पानी समितीस को ही देती इसकी विसे जितना भी पैसा गाउवाले दे रहे थे पानी को यूज करने के लिए वो पैसा फिर पाइप्लाइन्स की Maintenance के लिए यूज किया जा सकता था इसका मतलब था कि प्रधान मंत्री डिसाइड नहीं करे थे कि हर गाउँ कैसे पानी यूज करेगा बलकि विलिज की कमिटीस डिसाइड कर रहे थी पर हमें ये भी नोट करना चाहिए कि UPA सरकार की जो स्कीम थी वो भी कुछ हद तक demand driven ही थी पर वो इतनी successful नहीं हो पाई CAG के एक report के साफ से दो कारण थे जिसकी विसे UPA की स्कीम फेल हो गए थी UPA सरकार की स्कीम के साफ से हर state और union territory को एक annual action plans create करना था हर साल पर कई राजयों के operation और maintenance plans या तो prepared नहीं थे या फिर पूरी तरह complete नहीं थे और अगर हम fund management की बात करें तो ऐसे कई incidents हुए जहां center ने 15-15 महीने तक funds transfer ही नहीं करे थे जबकि जल जीवन mission ने fund allocation performance के basis पर करें इस strategy के तहत वो states और districts जो अच्छा perform करती उनको जाज़ा funds मिरते जिसकी वरिसे एक interstate और intrastate competition create हो गया और हर state और district अच्छा करना चाहता था पर हमें ये भी realize करना चाहिए कि कि किसी को पानी देना एक बहुत simple चीज है पर इसकी वरिसे एक बहुत बड़ा impact create होता है जल जीवन mission का primary motto था हर घर जल और इस scheme ने उन लोगों पर especially धियान दिया जो disadvantaged communities से थे जिसे वो गाओं जा majority SCST population थी उनको priority दी गई और क्यूंकि पानी की जिम्मेदारी सबसे जादा महिलाओ पर होती है इसलिए उनको भी decision making process में involved किया गया एक rule बना गया कि पानी समिती की आधी members महिलाए होंगी इस scheme का एक health impact भी पड़ा जैसे हमने पहले बात करी थी कि इंडिया की mostly rural population hand pumps पर निर्वर करती है अब जहाँ पहले ये माने रददा कि hand pumps से साफ पानी आता है पर recently पाया गया है कि इंडिया में ground water कई heavy metals से contaminated हैं इससे कई बिमारिया हो जाती है और सूखे की वड़े से तो कई लोग के पास ये भी पानी अवेलिबल नहीं होता पिछले साल 36 गड के कुंदरू गाओं में गाओं वालों को drainage का पानी कंजूम करना पड़ा क्योंकि hand pump का पानी अवेलिबल ही नहीं था इसलिए अतना surprising नहीं होना चाहिए कि इंडिया में करीब 4 करोड लोग water bond diseases से गुजरते हैं और करीब 15 लाग बच्चे हर साल डाइरिया से मारे जाते हैं अब हमें ये भी पता होनी चाहिए कि ये scheme perfect नहीं थी rainwater harvesting और water recycling के जरही है अब ये scheme की खामिया जरूर है पर हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए इसका कितना बड़ा impact पड़ा है इंडिया के आम लोगों की जिंदगी पर ये दोनों बस maps ही नहीं हैं बलकि इनके पीछे कहानिया है उन लोगों की जिनकी जिनकी जिंदगी पूरी तरे बदल गही है scheme की वरे से तो hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको ऐसी research driven वीडियो देखने तो उनको ज़रूर check out कीजिए and do also check out the prep ladder app link description में see you next time